हालो फ्रेंड्स वेल्कम तो मैं चैनल हितल स्कॉर्ण स्टोन आज हम देखेंगे एक नया टॉपिक कैनेडा के बारे में तो अगर आप नए हो मेरी चैनल पे तो प्लीज डॉंट फॉर्गेट तो सब्सक्राइब मैं चैनल तो आपको नए नए वीडियो कैनेडा के बारे में स्टडी परमेट वर्क परमिट एंड पीर के बारे में मिलते रहेंगे तो हम स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो ओके सो हमने देखा है कि करेड़ा में पढ़ना है तो आइल्स आपको देने ही पढ़ेगी कंपल्सरी है ओके बट दूट दिस कोवेड-19 सब लोग बोल रहे है कि हाँ अगर आपको स्टडी परमीट चाहिए बहार जाना है अब रोट जाना है पढ़ने के लिए तो स्टडी विदाउट आइल्स पर्द फ्रेंड्स ऐसा कुछ नहीं है राइट आपको यह एक्जाम नहीं देनी है एक एक्जाम थी एंटरंस के लिए राइट आइल्स एकेडेमिक वो नहीं देनी है वो कंपल्सरी नहीं है ओके ओनेस्ली से ग्यूगाइज ऐसा कुछ नहीं है कि कुछ भी एक्जाम दिये बिना यू केन गो देर और दू स्टडी राइट आपको अल्टरनेटिव इंग्लिश प्रोफिशन सी प्रूफ देना है ओके अल्टरने है राइट जो इनको यह एक्जाम नहीं देनी है फीफ यू आर ने की ओप इंग्लिश स्पिकिabout मेशन आपको वह एक्जाम नहीं देनी है रहे आप वहां पर रहे रह रहे हो राइट You are staying in Canada more than 10 years, right? तो आपको exam नहीं देनी है, okay? Otherwise compulsory है, IELTS नहीं देनी है, academic में नहीं देनी है, but दूसरी exam तो देनी है, तो यह हम देख लेते हैं, कौन-कौन सी university है, they are accepting IELTS and other exam, right? So, let's get started. List of university and colleges, first है, universities of Wingping, right? So, वो कहाँ पर है, Manitoba में है, अगर किसी को Manitoba में जाना है, तो उनिवर्शोटी ओविंग्पिंग में वो exam दे सकते हैं, वहाँ पर entrance दे के, they can secure their admission for September 20 and 21, in tech, मैंने यह university के बारे में एक वीडियो पूरा बनाया हुआ है, तो आप मेरे चैनल पर जाके check out कर सकते हो, right? वो application अभी accepted है, okay? For 2021. Second है university, University of Saskatchewan province है, Saskatchewan province है, थर्ड है Brock University, वो कौन से province में है, Ontario, पोर्ट है Memorial University of Newfoundland and Labrador, वो Newfoundland and Labrador province में है, नेक्स्ट है Cabrian College, वो Ontario province में है, नेक्स्ट है Conqueria University, वो Montreal, Quebec, Canada में है, okay? नेक्स्ट है University of Regina, तो वो कहाँ पर है, Saskatchewan में है, पहले हमने वो भी देख लिया, University of Saskatchewan, वो Saskatchewan province में दूसरी उनिवर्सिटी है, Regina, दिस इस अपिटल of Saskatchewan, Regina, right? नेक्स है, क्रेल्टोन उनिवर्सिटी, वो ओटावा में है, उन्टार्यो में है, okay? तो आप उसको वहाँ पी जाके चेक आउट कर सकते हो, संहे क्या क्लेज है? वो ग्रेटर टोरेंटों में है, अर्र टोरेंटों में जिसको टोरेंटों जाना है, तो ये इस क्लेज के बारे में सच आउट करके, एडमिशन सिक्यूर कर सकते है, right? नेक्स्ट है, उकेंगना क्लेज, वो ब्रेटिष कोलेंबिया में है, तो जिसे को BC में जाना है, वहाँ पे रहना है, वहाँ पे study permit करना है, तो वहाँ पे जाके, website पे जाके, वहाँ पे online submission दे सकते हैं, ओके, तो अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगा हो, तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, और लाइक कीजिए, तो आपको नए नए अप मिलते रहेंगे, ओके, stay tuned, bye bye